तो चलिए, अब तक आपके पास दो हज़ार रुपये के नोट को लेकर खबर तो आ ही गई होगी। सरकार ने दो हज़ार रुपये के नोट को लेकर बड़ा फैसला किया है। इन नोटों को चलन से बाहर किया जाएगा, यानी कि दो हज़ार रुपये का नोट अब बंद हो जाएगा। यह खबर सामने आने के बाद से ही आप जैसे बहुत सारे लोग उलझन में होंगे, खासतौर से वो लोग जिनके पास दो हज़ार रुपये के नोट हैं। अगर आप उन लोगों में से हैं जिनके पास दो हज़ार रुपये के नोट हैं और आप उलझन में हैं, परेशान हैं, तो आपको परेशान होने की ज़रूरत कतई नहीं है। दरअसल नोट बंद होने का मतलब, दो हज़ार रुपये के नोट बंद होने का मतलब ये नहीं है कि अब इनका मूल्य नहीं रह गया है। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया इसके लिए आपको पर्याप्त समय देगा कि आप इन्हें बदल सकें। आपके मन में ढेर सारे सवाल उठ रहे होंगे, हर सवाल का जवाब हम आपको दे देते हैं। सबसे पहले तो जान लीजिए कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने 2000 के नोटों को लेकर क्या फैसला किया है। दरअसल रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने 2000 रुपए के बैंक नोटों को अब और नहीं छापने का फैसला किया है। इन नोटों को नोटबंदी के बाद नवंबर 2016 में शुरू किया गया था। इन्हें सिस्टम से तेजी से वापस ले लिया जाएगा। केंद्रीय बैंक का मानना है कि इन नोटों को छापने का मकसद अब पूरा हो चुका है। अगर आपके पास दो हज़ार रुपये के बैंक के नोट हैं तो आपको घबराने की, परेशान होने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। इन्हें आप अपनी सुविधा के अनुसार बदलवा सकते हैं। इसके लिए रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने पर्याप्त समय दिया है। अब सवाल यह है कि क्या दो हज़ार रुपये का नोट अब चलेगा या नहीं चलेगा। दरअसल दो हज़ार रुपये का नोट बिल्कुल वैलिड है, बिल्कुल वैध है, ये सिस्टम में अब भी चलेगा, लेकिन जिस तरीके से आरबीआई ने फैसला किया है उससे लेन देन में शायद ही अब इसे कोई लेना चाहेगा। यही कारण है कि लोग अब इन्हें बदलवाना चाहेंगे और बदलवाना पड़ेगा भी। झमेले से बचने के लिए लोग अब दो हज़ार रुपये का नोट लेने से बच सकते हैं। दो हज़ार रुपये का नोट आप कहाँ बदलवाएंगे, यह सवाल भी आपके मन में आता होगा। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने जो गाइडलाइन जारी किया है, जो बताया है, उसके मुताबिक दो हज़ार रुपये के बैंक नोट को आप किसी भी बैंक में बदलवा सकते हैं। यानी अगर आपका खाता भारतीय स्टेट बैंक में है और आपके घर के पास Punjab national bank, Canara bank, bank of India कोई भी बैंक है, तो आप किसी भी बैंक में जाकर दो हज़ार रुपये का नोट बदलवा सकते हैं। दूसरे शब्दों में कहें तो आपको किसी खास स्पेसिफिक बैंक में जाकर नोट बदलने की ज़रूरत नहीं होगी, किसी भी बैंक में जाकर आप इन्हें बदल सकते हैं। अब यह सवाल आया होगा कि दो हज़ार रुपये के नोटों को कब से बदला जा सकता है। दरअसल बैंक दो हज़ार रुपये के नोटों को बदलने का काम 23 मई 2023 से शुरू कर देंगे। कोई असुविधा नहीं हो, इसके लिए बैंक के कामकाज के घंटों में कभी भी इन नोटों को बदलवाया जा सकता है। अब फिर एक सवाल है कि आप एक बार में कितने दो हज़ार रुपये के नोटों को बदलवा सकते हैं। बैंक का जो सामान्य कामकाज है वो डिस्टर्ब नहीं हो, इसके लिए एक बार में बीस हज़ार रुपये की सीमा फिलहाल तय की गई है। यानी कि दो हज़ार रुपये के दस नोट बीस हज़ार रुपये आप एक बार में बदलवा सकते हैं।
मैं कब तक अपने दो हज़ार रुपये के नोट को बदलवा सकता हूँ? ये सवाल भी आपके मन में आता होगा। आपके पास दो हज़ार रुपये के नोट बदलवाने के लिए पर्याप्त समय होगा। किसी तरीके की आपको जल्दबाजी करने की कोई ज़रूरत नहीं है। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने बताया है कि दो हज़ार रुपये के नोटों को 30 सितंबर, जी हाँ 30 सितंबर 2023 तक एक्सचेंज किया जा सकेगा। यानी कि नोटों को बदलने के लिए 23 मई से 30 सितंबर तक का समय दिया गया है। क्या इसे नोटबंदी माना जाए? दो हज़ार रुपये के नोटों को जिस तरीके से बंद करने का जो सवाल सामने आपके मन में आ रहा होगा कि क्या इसे भी नोटबंदी माना जाए, तो जान लीजिए ये नोटबंदी कतई नहीं है। दो हज़ार रुपये के नोट पूरी तरीके से मान्य रहेंगे। इन्हें किसी भी तरीके से लीगल टेंडर से बाहर नहीं किया गया है, इन्हें बंद नहीं किया जा रहा है, बल्कि सिस्टम से हटाने के लिए इनकी वापसी की जा रही है। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया को लगता है कि जिस उद्देश्य से दो हज़ार रुपये के नोटों को छापा गया था, अब उसे पूरा कर लिया गया है।